कुछ कारणवश हम ठंड में जमना नहीं चाहते, भूखा रहना नहीं चाहते, ये बेहद तकलीफदेह होता है। हमें गर्माहट पसंद होती है, हमें पसंद है कि हमारे पास हमेशा खाना रहे। जहां तक तापमान की बात है, हमें सुविधापूर्ण वातावरण चाहिए होता है। सर्दियों के कारण हमारे पूर्वजों ने समय के साथ मौसम के अनुकूल होना सीख लिया था। आजकल हम बहुत आसानी से थर्मोस्टेट का तापमान 21 डिग्री सेल्सियस बढ़ाकर सर्दी से छुटकारा पा सकते हैं। मैं आज बर्फीले पानी में नहाने और आपके जींस पर किए गए दिलचस्प रिसर्च की बात करने वाला हूं। हम बात करेंगे कि कैसे कोल्ड थेरेपी सकारात्मक तरीके से आपके जींस को प्रभावित कर सकती है। अपने घर के बाहर मैंने एक ठंडे पानी का टब बनवाया है और पहली बार इस्तेमाल करने पर मैंने इसका तापमान 2 डिग्री सेल्सियस पर सेट कर दिया था। ये बहुत कम तापमान था और मैं शुरुआत में ऐसा करने की सलाह नहीं दूंगा क्योंकि मैं उसमें केवल 5 सेकंड तक ही बैठ पाया। मैं सलाह दूंगा कि आप शुरुआत में तापमान को 10 डिग्री सेल्सियस पर सेट करें। आपको इसमें 1 मिनट तक बैठना है। आगे चलकर आप ये समय बढ़ा सकते हैं। लेकिन कोल्ड थेरेपी के फायदों का अनुभव करने के लिए आपको असुविधा का अनुभव करना होगा और इसके फायदों का अनुभव करने के लिए आपको हफ्ते में केवल 11 मिनट ही कोल्ड थेरेपी लेनी होगी। कोई भी ये काम कर सकता है। अगर आपके पास कोल्ड वाटर टैंक नहीं है तो आप ठंडे पानी से नहा सकते हैं, आप ठंडे पूल में स्विमिंग कर सकते हैं, किसी तालाब में नहा सकते हैं। इस थेरेपी का अनुभव करने के कई तरीके हैं। अगर आप वॉर्म थेरेपी यानी कि गर्म पानी से नहाने की तुलना कोल्ड थेरेपी से करेंगे तो आपको कोल्ड थेरेपी से ज़्यादा फायदे मिलने वाले हैं क्योंकि ये ज़्यादा असुविधाजनक होती है। अगर आप ऐसा करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं या आपको ऐसा करने से असुविधा हो रही है तो संभव है कि आपको ज़्यादा बी विटामिन्स की ज़रूरत है। बी विटामिन्स की मदद से आप चरम तापमान में रहने की अपनी क्षमता बढ़ा सकते हैं। मैंने ये टब कहाँ से खरीदा है उसका लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। मैं इस कंपनी से जुड़ा हुआ नहीं हूँ, मुझे ये कोई पैसा भी नहीं देते। कंपनी का नाम है कोल्ड पंज स्टोर और मेरे टब का नाम the flex है। मुझे ये टब बेहद पसंद है, मुझे लगता है कि इसके फायदे शानदार हैं। इससे आपको कई फायदे मिलेंगे। इससे आपकी दिमागी गतिविधि में सुधार आएगा, शरीर की सूजन ठीक होने लगेगी। मैं अभी इसके मुख्य फायदों की बात करूंगा, फिर मैं इसके जेनेटिक फायदों की भी बात करूंगा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब आप इस टब में प्रवेश करेंगे, आपके दिल की धड़कन बढ़ने लगेगी, आप भय के कारण तेजी से सांस ले सकते हैं, आपकी सांस फूलने लगती है। इस स्थिति में आपको अपनी सांस को नियंत्रित करने पर ध्यान लगाना चाहिए। धीरे धीरे सांस खींचें, धीरे धीरे सांस छोड़ें और ऐसा करने से ठंडे पानी में जाने पर होने वाले भय से आप खुद को बचा पाएंगे। चलिए बात करते हैं कि इससे क्या चीजें कम हो सकती हैं।
कोल्ड थेरेपी से ApoA और ApoB का अनुपात कम करने में मदद मिल सकती है। ये अनुपात हृदय संबंधित बीमारियों के जोखिम से संबंध रखता है। ApoA और ApoB protein होते हैं। ApoA HDL से जुड़ा रहता है, ApoB LDL से, और ये लिपोप्रोटीन्स को नियंत्रित करते हैं। जब इनका अनुपात कम हो जाता है तब आपका हृदय बेहतर तरीके से काम करता है। इससे आपके होमोसिस्टीन का स्तर भी कम होने लगेगा। इसका स्तर हृदय की समस्याओं से जुड़ा होता है। कोल्ड थेरेपी से ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कम होती है, कॉर्टिसोल कम होता है, कॉर्टिसोल को नियंत्रित करने वाला हार्मोन ACTH भी कम हो जाता है। ये बड़ी अनोखी बात है क्योंकि आपको लगेगा कि आपका तनाव बढ़ रहा है, लेकिन तनाव वास्तव में कम होने लगता है। शुरू में शायद ऐसा ना हो, लेकिन जैसे ही आप टब से बाहर निकलेंगे आपको अच्छा महसूस होगा, एंटीबॉडीज कम होने लगेंगी। इससे आपका इम्यून सिस्टम मजबूत होने लगेगा, खासकर यदि आपको कोई ऑटो इम्यून बीमारी है। आपका इंसुलिन कम होने लगेगा और ये अच्छी बात है क्योंकि आपको मालूम होगा कि ऊंचे इंसुलिन के साथ कितनी सारी शारीरिक समस्याएं जुड़ी होती हैं। यूरिक एसिड कम होने लगेगा। ऊपरी श्वास नली में होने वाले संक्रमण का जोखिम भी कम होने लगेगा। अगर आप स्विमिंग करते हैं तो उससे संक्रमण में कमी आएगी। स्विमिंग करने से हृदय वाहिका प्रणाली बेहतर होने लगती है और अगर पूल ठंडा है तो फायदे बढ़ जाते हैं। इसलिए स्विमर्स में ऊपरी श्वास नली का संक्रमण होने की संभावना बहुत कम रहती है। आपका डिप्रेशन भी कम होने लगेगा। कोल्ड वाटर थेरेपी प्राकृतिक एंटीडिप्रेसेंट के रूप में काम करती है और इसके कोई नुकसान भी नहीं होते। इससे दर्द कम होगा, सूजन कम होगी, मांसपेशियों का दर्द कम होगा। मैं आपको मांसपेशियों की एक बात बताना चाहता हूं। एक रिसर्च की गई है जो दिखाती है कि जब आप बार बार कोल्ड थेरेपी लेते रहते हैं तो ऐसा करने से मांसपेशियों का विकास रुकने लगता है। लेकिन अगर आप हफ्ते में 11 मिनट ये थेरेपी लेते हैं तो मैं कह सकता हूं कि इससे आपकी मांसपेशियों पर नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसके फायदे किसी भी संभावित नुकसान से कई गुना बढ़कर हैं। इस थेरेपी के बाद आपका रिकवरी टाइम भी घटेगा। इसलिए अगर आप कसरत करते हैं या आपने किसी इवेंट में भाग लिया है तो आप तेजी से रिकवर करेंगे। कुछ तथ्य ये दिखाते हैं कि कोल्ड थेरेपी से ट्यूमर का विकास रुक सकता है। एक रिसर्च से यह पता चला कि इससे ब्राउन फैट में बढ़त होती है जो ग्लूकोज को सोख लेते हैं, क्योंकि ग्लूकोज कैंसर सेल्स का ईंधन होता है। इससे हमें पता चलता है कि कोल्ड थेरेपी कैंसर के खिलाफ लड़ती है क्योंकि ये आपके जींस और इम्यून सिस्टम को प्रभावित करती है। ये आपके जीवित रहने की कार्यप्रणाली को भी प्रभावित करती है। चलिए अब बात करते हैं कि कोल्ड थेरेपी से क्या चीजें बढ़ सकती हैं।
इससे थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन और T3 hormone भी बढ़ता है। इसे थायराइड हार्मोन का सक्रिय रूप कहते हैं। कोल्ड थेरेपी से आपके टी सेल्स बढ़ते हैं। मैं किलर टी सेल्स की बात कर रहा हूं, जो वायरस से लड़ते हैं और कैंसर पर आक्रमण करते हैं। इनसे आपकी सफेद रक्त कोशिकाएं भी बढ़ती हैं। जिंक की मात्रा बढ़ेगी, नॉर एड्रेनलिन बढ़ सकता है, जिससे आप बहुत ज्यादा सचेत महसूस करेंगे। आपका इंसुलिन बेहतर तरीके से काम करने लगेगा। आपका इंसुलिन कम होने लगेगा। इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि इससे आपका मानसिक विकास बेहतर होने लगेगा। इससे आप तनाव से लड़ पाएंगे। इससे आप दिमागी तौर पर मजबूत हो पाएंगे। फास्टिंग करने पर भी ऐसा ही कुछ होता है। जब आप कुछ समय तक कुछ भी खाते नहीं हैं, आपकी इच्छा शक्ति मजबूत होती जाती है, क्योंकि ऐसा करके आप अपने शरीर को ज्यादा नियंत्रित कर पाते हैं। जबकि जिनकी इच्छा शक्ति कम होती है, वे अपनी भूख को नियंत्रित नहीं कर पाते। चलिए अब जीन्स की बात करते हैं। इसके जरिए हम कुछ खास जीन्स को सक्रिय करते हैं जो अभी तक निष्क्रिय थे। एक जीन का नाम है PGC1 alpha. जब ये जीन सक्रिय हो जाता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया बायोजेनेसिस की उत्पत्ति करता है। इससे माइटोकॉन्ड्रिया का विकास बढ़ता है, जिससे आपका मेटाबॉलिज्म बेहतर होता है। इससे शरीर में ज्यादा ऑक्सीजन पैदा करने में मदद मिलती है। एक दूसरे जीन को VEGF कहते हैं, जिससे रक्त वाहिकाएं बढ़ती हैं। इससे आपको ज्यादा एंजियोजेनेसिस मिलती है, जिसमें नए ब्लड सेल्स का उत्पादन होता है। PPARGC1A नामक एक जीन्स है जो VO2 max से संबंध रखता है। ये ऑक्सीजन इस्तेमाल करने की आपकी क्षमता को दर्शाता है और यदि किसी इंसान के इस जीन में म्यूटेशन हो जाती है तो उसका VO2 max 50% तक कम हो सकता है। इसलिए कोल्ड थेरेपी से ये जीन सक्रिय हो जाता है और आपका VO2 max बढ़ जाता है। PSME1 नामक एक जीन है जो शरीर में प्रोटीन या क्षतिग्रस्त प्रोटीन के जमावड़े से संबंध रखता है, जिससे कई समस्याएं पैदा हो सकती हैं। कोल्ड थेरेपी को अपनाकर आप क्षतिग्रस्त प्रोटीन को रिसाइकल करने की प्रक्रिया को बढ़ा सकते हैं, जिससे शरीर में क्षतिग्रस्त प्रोटीन ज्यादा इकट्ठा नहीं हो पाता। एक दूसरा जीन है जो ग्लूटाथायोन से संबंध रखता है। ये लिवर का सबसे शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो जहरीले तत्वों को हानिरहित कणों में बदलने में मदद कर सकता है, जिससे एंटीऑक्सीडेंट्स के नेटवर्क प्रभावित हो सकते हैं। कोल्ड थेरेपी से एंटीऑक्सीडेंट बढ़ते हैं। मैं ये भी कहना चाहता हूं कि हीट थेरेपी जैसे कि सोना या जकूजी से आपके एंटीऑक्सीडेंट कम हो सकते हैं। मैं ये सलाह नहीं दे रहा हूं कि आप इन्हें ना आजमाएं, लेकिन उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आपको ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के साथ कोई जेनेटिक समस्या है, उस स्थिति में आपको हीट थेरेपी से ज्यादा कोल्ड थेरेपी पर ध्यान देना चाहिए। ACTN3 नामक एक जीन भी सक्रिय हो जाता है जो तनाव को झेलने की आपकी क्षमता को बढ़ाता है।
इसलिए आप इसे जितना ज्यादा करेंगे, तनाव झेलने की आपकी क्षमता बढ़ती जाएगी, तनाव के प्रति आप ज्यादा रेसिस्टेंट हो जाएंगे, मानसिक स्तर पर आपको ज्यादा मजबूती का एहसास होगा। आखिरी दो जीन्स हैं RBM3 और SERP। इनके जरिए आपके सेल्स ज्यादा अच्छी तरह जीवित रहेंगे, DNA में सुधार आएगा, RNA मजबूत होगा, जिसे DNA की कॉपी कहते हैं, जिससे प्रोटीन सिंथेसिस में सुधार आएगा, प्रोटीन अच्छी तरह बन पाएंगे। इससे आपको सूजन रोधी और एंटीऑक्सीडेंट प्रभाव भी देखने को मिलेगा। जैसा कि आपने देखा, cold water therapy के फायदे बहुत बड़े हैं। अब आपको हीट थेरेपी के फायदों की जानकारी भी लेनी चाहिए। उस विषय पर मैंने एक वीडियो बनाया है, आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।